नमस्कार दोस्तों, क्या आपको बैठे रहने पर अपनी टेल बोन के सराउंड दर्द का सामना करना पड़ता है? ये दर्द इतना तेज होता है कि आपको लेटना पड़ता है या फिर tailbone pillow को यूज करना पड़ता है। तो ऐसा है तो आपको हो सकती है coccydynia या फिर sacrum के डिस्फंक्शन की समस्या, जिसके बारे में आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि ये समस्या क्यों होती है, किस कारण से आपको बैठे रहने पर ये दर्द आता है और इसे आप एक्सरसाइज से घर रहकर किस तरीके से ठीक कर सकते हैं। आज के इस वीडियो के अंदर डिटेल में इसके बारे में जानेंगे, तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। दोस्तों, टेल बोन पेन को समझने के लिए हमें सबसे पहले इसकी एनाटॉमी और इसके स्ट्रक्चर को समझना होगा। तो टेल बोन जो बोन होती है ये हमारे sacrum के नीचे हिस्से पर अटैच होती है। ये तीन कॉक्सिक्स बोन होती है जो मिलकर टेल बोन बनाती है और जब भी हम लोग बैठते हैं तो हमारे sitting का पूरा लोड हमारी पेल्विस और हमारी इस टेल बोन के ऊपर आता है। तो जो लोग लंबे समय तक बैठे रहते हैं उन लोगों के अंदर इसके सराउंड लिगामेंट की स्वेलिंग हमें देखने को मिलती है, जिसके कारण उन्हें दर्द का सामना करना पड़ता है। लेकिन वहीं अगर आपकी किसी इंजरी की हिस्ट्री हो कि आप कहीं स्लिप होकर इस बोन के ऊपर स्ट्राइक कर गए हो या इंजरी हो गई हो या किसी कारण से आपको इस बोन के ऊपर कोई झटका लग जाता है, तो भी पेशेंट को काफ़ी दर्द का सामना करना पड़ता है। और ऐसे कंडीशन को ट्रीट करने के लिए हम लोग फिजियोथेरेपी का ट्रीटमेंट, गर्म या ठंडे का सेक या फिर tailbone pillow जैसी सपोर्टिव चीज़ों की हेल्प लेते हैं, जिससे पेशेंट को आराम रहता है। लेकिन दूसरी जो मेजर समस्या है जो हमें आजकल काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रही है, जहां पर किसी भी तरीके की इंजरी नहीं होती फिर भी पेशेंट को अपनी टेल बोन में इतना पेन होता है कि वो बैठ ही नहीं पाता। और ज़्यादातर ये जो कॉमन समस्या है ये हमें सारे प्रोफेशनल जितने भी हैं जिनका काम लंबे समय तक बैठे रहने का है उन सभी के अंदर देखने को मिलती है। दोस्तों, जो लोग लंबे समय तक sitting करते हैं उनकी sacrum बोन का जो मूवमेंट है वो धीरे-धीरे स्टक होने लग जाता है, जहां पर इलियम बोन आगे रोटेट होकर स्टक हो जाती है, sacrum पे किसी तरह का डिस्फंक्शन आ जाता है और ये जो डिस्फंक्शन होते हैं ये हमारी टेल बोन के लिगामेंट को बहुत ही ज़्यादा अफेक्ट करते हैं। तो जिन पेशेंट्स के अंदर किसी भी तरीके की गिरने की हिस्ट्री नहीं है और बैठे-बैठे ही उनको tailbone pain आना शुरू हो गया है, तो उनको या फिर उनके केसेस में हमें sacrum और इलियम के डिस्फंक्शन देखने को मिलते हैं। अब जब तक आप sacrum बोन को मोबिलाइज नहीं करेंगे, इलियम बोन को मोबिलाइज नहीं करेंगे, ये लगातार आपकी टेल बोन को एक तरफ से पुल करती रहेगी, जिसके कारण जब भी आप sitting करेंगे तो एक तरफ आपको ज़्यादा हार्ड महसूस होगा और एक साइड आपकी हवा में महसूस होगी। अगर आपको ऐसा महसूस होता है तो और आपको टेल बोन में पेन भी रहता है तो आपको ये डिस्फंक्शन हो सकते हैं और आपको टेल बोन को पेन को ठीक करने के लिए पहले sacrum और इलियम के डिस्फंक्शन को ठीक करना पड़ेगा। वहीं जिन लोगों को एल फाइव एस वन में डिस्क की समस्या होती है उस केसेस के अंदर भी हमें tailbone pain देखने को मिलता है।
तो अगर आपको tailbone pain है और किसी तरह की इंजरी नहीं है तो आपको या तो ये डिस्फंक्शन हो सकते हैं या फिर आपको एल फाइव एस वन के अंदर कोई हल्का नर्व का कंप्रेशन भी हो सकता है जो आपको ये tailbone pain करता है। तो आज के इस वीडियो के अंदर कुछ एक्सरसाइज मैं आपको बता रहा हूं जो दोनों ही केसेस में आपके काफी हेल्पफुल होगी। अगर आपको इंजरी है तो इंजरी के लिए भी आप ये एक्सरसाइजेस कर सकते हैं, और अगर आपको डिस्फंक्शन है तो आज के इस वीडियो में कुछ मोबिलिटी एक्सरसाइज मैं आपको बताऊंगा जहां पर आप sacrum और टेल बोन को मोबिलाइज कर पाएंगे, जिससे घर रहकर आप इस समस्या को ठीक कर पाएंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है, ये एक्सरसाइज करके आपको आराम मिलता है, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और हमारे मेंबरशिप को आप ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर हम लोग वन ऑन वन हमारे मेंबर के साथ में लाइव रहते हैं। वही हमारा टेलीग्राम का एक ग्रुप बना हुआ है जहां पर हम लोग हेल्थ रिलेटेड काफ़ी चीज़ें अपलोड करते रहते हैं, तो वो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं आज की एक्सरसाइज।
दोस्तों, हमारी सबसे पहली एक्सरसाइज है टेल बोन पेन के लिए। ये एक्सरसाइज है चाइल्ड पोज एक्सरसाइज। इस एक्सरसाइज को करने के लिए आपको बस घुटनों को पीछे रखना है और फिर जितना पीछे तक आप बैठ सकते हैं उतना पीछे आपको बैठना है। ऐसा करने से आपके पेल्विस sacrum का मोबिलाइजेशन होता है, वहीं आपकी हिप की मसल्स भी ओपन होती है। इसी एक्सरसाइज का एक और वेरिएशन है जिसमें आप घुटनों को जितना ब्रॉड रख सकते हैं उतना ब्रॉड रखिए और फिर वापस नीचे की तरफ बैठिए। ऐसा करने से आपकी दोनों साइड की हिप की मसल्स अपोजिट साइड में स्ट्रेच हो जाती है और आपकी टेल बोन और sacrum को अच्छा एक मूवमेंट मिलता है वहाँ के मोबिलाइजेशन के लिए। टेल बोन पेन को जितना वहाँ के सराउंड लिगामेंट मसल्स को जितना आप रिलीज़ रखेंगे, वहाँ की टाइटनेस को जितना कम रखेंगे, उतना अच्छा मोबिलाइजेशन आपको अपने टेल बोन के सराउंड sacrum पे मिलेगा, जिससे कि आपको दर्द में काफ़ी अच्छा आराम मिलेगा। दोस्तों, हमारी अगली एक्सरसाइज में आपको उल्टा लेट जाना है और दोनों घुटनों को 90 डिग्री पे मोड़ लेना है और दोनों घुटनों के बीच में अच्छा खासा स्पेस आपको रखना है। फिर दोनों घुटनों की एड़ी को आपस में दबाना है। ऐसा करने से आपकी हिप के सराउंड लिगामेंट, आपकी हिप की मसल्स की एक अच्छी स्ट्रेंथ एक्सरसाइजेज होती है, जिसको हम लोग आइसोमेट्रिक एक्सरसाइज भी कहते हैं। इस एक्सरसाइज में एक वेरिएशन और है कि आप दोनों एड़ियों के बीच में किसी तकिए को भी रख सकते हैं, जिससे अच्छा स्ट्रेंथ आपको मिले। इसी एक्सरसाइज का अगर हम बैक व्यू देखते हैं तो आपको घुटनों को ओपन कर लेना है और दोनों एड़ियों के बीच में किसी पिलो को भी आप रख सकते हैं। और जैसे आप एड़ी को दबाएंगे तो आप हिप की मसल्स में एक अच्छा कॉन्ट्रैक्शन देख रहे हैं इस वीडियो के अंदर। ऐसा कॉन्ट्रैक्शन आपको वहाँ मिलेगा, यानी इस एक्सरसाइज का जो पूरा लोड है वो आपके हिप्स और आपके टेल बोन पे आना चाहिए। इसमें हमारी इलियम बोन का पोस्टीरियर टिल्ट भी होता है और हमारे एंटीरियर साइड का मोबिलाइजेशन भी होता है टेल बोन का। दोस्तों, ये जो हमारी अगली एक्सरसाइज है इसके अंदर आपको एक फ्रॉग की पोजीशन के अंदर आ जाना है। दोनों घुटने को जितना आप ब्रॉड कर सकते हैं उतना ब्रॉड कर लेना है और अगर आपकी जो पेल्विस है वो नीचे नहीं आ रहा तो उसके नीचे आप तकिए को भी रख सकते हैं। इसमें हमने एक बॉल को नीचे की तरफ रखा है।
फिर आपको अपनी हिप की मसल्स को स्क्वीज़ करना है, टाइट करना है, पाँच सेकंड रोकना है और उसके बाद छोड़ना है। इस एक्सरसाइज में आप ब्रीदिंग का इन्वॉल्वमेंट भी कर सकते हैं, यानी जब भी आप नाक से सांस लेते हैं और मुंह से छोड़ते हैं, मुंह से सांस छोड़ते समय आप अपनी हिप की मसल्स को टाइट करें। इससे आपकी हिप की और आपकी टेल बोन की मसल की स्ट्रेंथ होती है और आपका एक अच्छा मोबिलाइजेशन भी होता है। इस एक्सरसाइज के अंदर हमारी जो टेल बोन होती है वो एंटीरियर साइड के अंदर मूवमेंट करती है, जो कि आप इजीली फील करेंगे इस एक्सरसाइज को करते हुए। वहीं हमारे दोनों साइड की इलियम बोन का पोस्टीरियर मोबिलाइजेशन कहता है, बेसिकली पोस्टीरियर मीडियल मोबिलाइजेशन होता है हमारी इलियम का, जो कि हमारे टेल बोन के सराउंड, sacrum के सराउंड लिगामेंट को लूज करती है और उससे काफ़ी अच्छा आपको दर्द में आराम मिलता है। दोस्तों, हमारी आखिरी एक्सरसाइज है, इसके लिए आपको टेबल पे पैर को रख लेना है और दोनों घुटनों को बाहर की तरफ ओपन कर लेना है। उसके बाद में आपको अपने हिप का पेल्विक रोटेशन करना है और नाक से लंबी सांस लेकर मुंह से छोड़ने के बाद आपको अपने हिप्स को ऊपर की तरफ उठा के दस सेकंड तक होल्ड करना है। इसमें आपकी लंबर स्पाइन का मोबिलाइजेशन होता है, आपके इलियम बोन का पोस्टीरियर टिल्ट होता है, आपके सैक्रोट्यूबल लिगामेंट, आपकी हिप की तीनों मसल्स का अच्छा स्ट्रेंथ होता है। दोस्तों, इन सभी एक्सरसाइज को जब तक आपको प्रॉपर रिकवरी नहीं मिलती तब तक आप tailbone pillow को यूज़ कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां जाके आप उसे परचेज कर सकते हैं और जब भी आप sitting करते हैं तो उसको आप उसे यूज़ करें। होपफुली इन सभी एक्सरसाइज को करने से आपको आराम मिलेगा। अगर आराम मिलता है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में।